कि मैं भारत को भारती अता की मानिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगावों कि आप यो तेल खाती हैं न तेल तेल के बारे मैं आयरोगे तिय कहता है कि वात के सभी रोगां को संतुलित रखने के लिए तेल पित के सभी रोगों को संतुलित रखने के लिए देशी घी और कफ के सभी रोगों को संतुलित रखने के लिए शहद ये तीन चीजों का सेवन अतियावश्च फिर से सुनी वाद के रोगों को ठीक रखने के लिए ते पित के रोगों को ठीक रखने के लिए देशी घी और कफ के रोगों को ठीक रखने के लिए शहएद अब शहएद ना मिले तो उसकी जगे गुड लिख लो गुड तो कफ ठीक रहे तो इसके लिए गुड खाओ पित ठीक रहे इसके लिए देशी घी खाओ अब बात ठीक रहे इसके लिए तेल खाओ अब तेल कौन सा खाना ये मुझे बता हमारे घर में तेल निकाली के लिए अगर मशीन है घर में नहीं गाउं घर में तो शाहिए तो तो गाउं में जो गाणी चलती है उस पर निकाला हुआ तेल सबसे अच्छा ये बाजार से डबबे वाला तेल लाते है न ये जहर बाजार में जो तेल मिलता है जिसको अंग्रेजी में डबल रिफाइंड तेल कहते हैं टिपल रिफाइंड तेल कहते हैं तेल को रिफाइंड करने में जो केमिकल मिलाए जाते हैं वो केमिकल जहर है इसलिए ये डबबे और इवाला थेल आप मत खाए आप तो घापनी में गारणी निकलाना संई का ओ ती रिका ओ नारिएल का हो ताजा तेयल निकल करते हैं थेल लोग बहुते हैं कि वह तो गाड़ा होता हैं होसके पेल कि Teams अच्छा हुगा और रिपाइंट और डबल रिफाइंट टेल में यही रही किया जाता है, गाडापकर खतम कर देते हैं, पाणी जैसा टेल हो जाता है, यह तेल सबसे ज़ादा खतरना है, आजकल सबसे ज़ादा ह Cathedral, घात हो रहे हैं, अर्टेटे क्रिक्वरणnot हैं, की का तेल हो या कोई भी तेल हो लेकिन घानी में निकल वाला हुआ है और दूसरा माताओं को निवेदन है डालडा कभी मत लाना था दुनिया में महा सत्यानाशी कोई एक चीज है तो ये डालडा है इसने सबसे जादा बरबादी लाई है भारत के गाउंगा थोड़ा सस्ता है लेकिन जहर पे जहर है उसे डालडा का मैंने परिक्ष्ण कराया था तेईस जहर है उसे अकेले डालडा है ये कभी मत लाए तो नने लेने डालडा मेंगे कभी मत्तर च lunar तो पूरी बना वह बहुत अच्छी बांती है और मेरी माताएं बात मान ले तिल के तेल की पूरी तो भी इतनी स्वाद होती है जो किसी में नहीं नहीं एक दो मेर मेरप रहती है और अजाइन की का औरे सबसे घ्रादा शरीव नियुक्त है तहिंद का मागने की तिल है धोर्व शब्र इस में दोक्त मतला क्योंकि जो अपने लिए जहर है वो सब के लिए जहर तेल में ही बनाना घर में भी अगर जैसे शादी ब्याव बनाते हैं तरीके तेल में पूरी कचोडी बनाके खिलाव बहुत बढ़िया लोग बागा करें गया इतनी स्वाद बंती है और वो स्वाद खाने में आदे ह तो डालडा बन कर देना तिरीका तेल सरसों का तेहीं हो और तीसरा मैंने कहा आओ कि कभी घी खाना देशी डालडा वाला घी कभी खाना अब देशी घी घायका मिले तो सबसे अच्छा नहीं तो बहस का भी चलेगा लेकिन देशी घी और तीसरा और आखरी में हम बताया शहर्द मिले तो सबसे अच्छा शहर्द खाने का तरीका है दूद में ला लोते गुल्मने दूद में या ठेंडे दूद में शहर्द मिला के खा सकते नहीं तो पानी में मिला के पी सकते नहीं तो ऐसे ही चाट के खा सकते और शहर्द मेहना पड़े तो गुड़ खाना, चीनी बन कर देना माता है ये चीनी जो है न, मरे हुए जानवरों के हड़ियों से साफ की जा आप अगर शाकाहारी हैं और चीनी खा रहे हैं तो रोज आपके मुँँ में मास जा रहा है क्योंकि जानवरों को काटने के लिए कतल खाने चलते हैं सारे देश में उन कतल खानों में जानवरों को काटते हैं दस करोड जानवर कटते हैं इस देश में हर साथ उनका मास निकलता है, बजार में बिख जाता है, हड़िया निकलती है हड़ियों को ये चीनी मिले करीटे और हड़ियों का पाउडर बनाके चीनी को साफ करते फिर वो चीनी आपके पास आती है इसलिए चीनी बिल्कुल मत खाईए गुड़ खाईए उसकी पर गुड़ जादा अच्छा वो होता है जो काला काला हो और थोड़ा लाल रंका हो सफेद गुर बहुत अच्छा नहीं है क्योंकि वो निर्मा पाउडर से दोया जाता है तो ये छोड़ी छोड़ी कुछ बात हैं जो मैंने कहीं आपके स्वास्त पर दुरुस्त रखने के लिए इनका आप उप्योग करिए